Hello and welcome to Indian life in Saudi Arabia. Hope you all are absolutely fine. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉप फाइव सिटीज़ की Saudi Arabia में जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं। वैसे तो कई सारे वेल डेवलप्ड पॉपुलर सिटीज़ हैं Saudi Arabia में, लेकिन हमने आपके लिए पिक किया है top five most popular cities of Saudi Arabia. तो बिना देरी किए चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले नंबर पर आती है यहाँ की कैपिटल सिटी जो कि है Riyadh. ही यहाँ की खासियत है कि ये कंट्री का फेमस पॉलिटिकल और कल्चरल हब है। Riyadh सिटी ओल्ड और मॉडर्न कल्चर दोनों की ही झलक पेश करता है। यहाँ कई सारे गवर्नमेंट ऑफिसर्स, मिनिस्ट्रीज़ हैं। Saudi Arabia की जो रॉयल फैमिली है वो भी Riyadh में ही रहती हैं। यहाँ कई सारे modern architectural buildings, historical sites और कॉरपोरेट ऑफिसेस भी नज़र आते हैं। वर्ल्ड के रिचेस्ट कंट्रीज़ में Riyadh को काउंट किया जाता है। वैसे तो Riyadh में ढेर सारे प्लेसेस हैं जहां विज़िट कर सकते हैं, लेकिन टूरिस्ट्स को ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं यहाँ के shopping malls, Kingdom Tower, Faisaliah Tower, Edge of the World, Heat Cave, Wadi Namar, National Museum, Riyadh Zoo. इसके अलावा ढेरों पार्क्स एंड गार्डन्स भी है जहाँ बेहतरीन टाइम स्पेंड किया जा सकता है। अगर यहाँ पर बात करें कि कौन से साल के किस महीने Riyadh सिटी में विज़िट कर सकते हैं, तो नवंबर से मार्च के महीने को सबसे बेस्ट माना जाता है Riyadh विज़िट करने के लिए। सेकंड पॉपुलर सिटी है द होली मक्का सिटी। इसे दुनिया का सबसे पाक इस्लामिक सिटी माना जाता है क्योंकि मक्का प्रॉफिट मोहम्मद का बर्थ प्लेस है और दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद मस्जिद अल हरम और काबा यहीं पर ही लोकेटेड है, जहां हर साल लाखों लोगों की तादाद आती है उम्रा और हज करने के लिए। नवंबर से फरवरी मंथ के बीच के समय को सही माना जाता है मक्का आने के लिए। मस्जिद अल हरम काबा के साथ ही यहाँ Safa Marwa, clock tower, Jabal Al Noor cave, mountain, Arafat mount, Makkah malls, Zamzam का पानी जैसे कई और सारी चीज़ें हैं जो कि बहुत ही फेमस है मक्का सिटी में। तीसरी पॉपुलर सिटी है Saudi Arabia में, वो है मदीना सिटी। हिस्टोरिकल, कल्चरल और रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट सिटी है मक्का शहर के बाद वो है मदीना सिटी, जिसे प्रॉफिट मोहम्मद का घर भी माना जाता है। मस्जिद अल नबी है यहाँ। इसके साथ ही यहाँ मदीना म्यूजियम, ऊँट पहाड़, जन्नतुल बागी के साथ ही कई हिस्टोरिकल साइट हमें देखने को मिलती हैं। बात करते हैं कि यहाँ पर आने का सही समय क्या है, तो अक्टूबर से मई का मंथ जो है बेस्ट होता है यहाँ पर आने के लिए। मक्का और मदीना दोनों ही रिलीजियस सिटी है। यहाँ हर दिन पिलग्रिम्स की भीड़ लगी रहती है। देश दुनिया से मुस्लिम्स आते हैं यहाँ पर और इन दोनों ही सिटीज़ में नॉन मुस्लिम्स अलाउड नहीं है। जी हाँ, सिर्फ यहाँ पर मुस्लिम रिलीजन के लोग ही मक्का और मदीना विजिट कर सकते हैं। नॉन मुस्लिम्स यानी कि दूसरे धर्म के लोग यहाँ पर एंटर नहीं कर सकते हैं। चौथे नंबर पर जो पॉपुलर सिटी आती है वो है जिद्दा। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है और वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो इसे ज़रूर से लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स में। और हाँ, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें, साथ ही में बेल आइकन पर भी ज़रूर से क्लिक कर दें। और अब बात करते हैं जिद्दा सिटी की। रेड सी के किनारे located Jeddah second largest city है Saudi Arabia में। Riyadh जैसे कि कंट्री का पॉलिटिकल और कल्चरल हब है, ठीक वैसे ही जिद्दा यहाँ का कल्चरल और कमर्शियल हब है, क्योंकि यहाँ पर कई सारे industries, ports, companies, corporate headquarters हैं। Saudi Arabia में मशहूर अल बेक का फर्स्ट ब्रांच भी जिद्दा में ही ओपन हुआ था। इसे गेटवे टू मक्का भी कहा जाता है, क्योंकि मक्का सिटी यहाँ से बस 60-70 किलोमीटर्स की दूरी पर ही है। और अगर मदीना सिटी की बात किया जाए तो यहाँ से लगभग 360 किलोमीटर्स की दूरी पर हम मदीना पहुँच सकते हैं। यहाँ विज़िट करने का बेस्ट टाइम है अक्टूबर से मार्च का महीना। बाकी के टाइम वैसे तो बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है। कुछ अमेजिंग प्लेसेस की बात किया जाए जहाँ पर जिद्दा में आया जा सकता है घूमने फिरने के लिए, तो यहाँ पर कई सारे ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ विज़िट कर सकते हैं, जैसे कि Jeddah Corniche, Red Sea Mall, Al Balad, King Fahd Mountain, Faikh Aquarium, Al Rahma Mosque, Silver Sand Beach जैसे बहुत सारे प्लेसेस हैं जहाँ पर टूरिस्ट आते हैं, अपना बढ़िया सा टाइम स्पेंड करते हैं। फिफ्थ नंबर पर आती है दमाम सिटी। Saudi Arabia के बड़े शहरों में दमाम सिटी का नाम भी आता है। ये भी समंदर के किनारे ही लोकेटेड है। यहाँ पर टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें, काफ़ी सारे प्लेसेस हैं, जैसे कि यहाँ के historical sites, entertainment parks, attractive beaches, corniches, Marjan Island, Prince Mohammed bin Fahd Stadium, Half Moon Beach, Half Moon Bay, Sky Zone, shopping malls, coral and shells जैसे कई सारे प्लेसेस हैं जहां पर विज़िट किया जा सकता है। अक्टूबर से मार्च का महीना बेस्ट होता है, सूटेबल होता है यहां पर आने के लिए। जैसे कि हम जानते हैं कि इसके अलावा जो जून से लेकर के सितंबर तक का महीना होता है, अक्टूबर तक का महीना तो काफ़ी गर्मी पड़ती है। दहरन और खोबार दमम के आसपास ही पड़ते हैं। Riyadh सिटी यहाँ से 500 किलोमीटर्स की दूरी पर है। दूसरे सिटीज़ की तरह दम्माम में भी कई सारे इंडियंस एक्सपैट्रिएट्स आते हैं, रहते हैं, काम करते हैं। बहुत ही वेल डेवलप्ड और पीसफुल सिटी है दम्माम। तो ये तो थे सारे top five popular cities Saudi Arab में। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहें Indian life in Saudi Arabia ऐसे ही कई सारे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव Videos के लिए। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy. Thank you so much for watching.